नूरपूर में NSUI इकाई नूरपूर द्वारा सत्य सदन में बैठक का आयोजन किया गया जिसकी अध्यक्षता नूरपूर युवा कॉंग्रेस के अध्यक्ष सत्विंदर अंकेश पंडित ने की बैठक में प्रदेश विश्व विद्याले द्वारा घोशित 2018 और 1970 का परिक् में लगभग 21,000 छात्र फेल हुए हैं और यदि नूरपूर कॉलेज की बात की जाए तो परिणाम केवल 35 प्रतीशत रहा हैं वहीं उपकुलपती वशिक्षा मंत्री को ग्यापन भेजने के बावजूद भी कोई कारवाई क्यों नहीं हो पाई इस पर भी बैठक में चात्रों को पिछली कक्षा में बैठाने के नियम के कारण चात्र मानसिक तनाव में हैं और कुछ चात्र तो पढ़ाई छोड़ने पर मजबूर हो गए हैं वहीं इस मौके पर बैठक में आयुजित युवा कॉंग्रिस नेताओं ने भी NSUI को हर संभव सहता देने का आशव प्रदेश उनिवस्ट्री में 21,000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं वो फेल हुए हैं और अगर हम कोलेज लेवल पर बात करें तो हमारा जो नूरपूर कोलेज है उसमें 35% रिजल्ट रहा है और हम लोगों ने सारा पेपर वर्क करके देख लिया है मेम्वरेंडम हमने ज स्टूडरेंट्स फेल हुए है उन्हें जेयो सप्लीमेंटरी एकजामस देने का मुख़ा दिया जाए और एड़ पॉइंट जो हैं वो फेल हुए हैellen ऑन्हें जो है एक से दो裹 मुस्ट देकर पास किया जाए हमारी एक मानी गई साथ में इसमारें पिता ना चाओंगा चुके हैं कि वो अपनी study को carry forward करने के लिए agree ही नहीं हो रहे हैं मतलब की आधे से जादा students जो है वो college ही छोड़ चुके हैं college आना ही छोड़ दिया उन्होंने की मतलब हमारे future के साथ जो है वो खिलवार हो रहा है तो हमारी परदेश सरकार से भी यही मांग है और university से भी यही म भाई दीपक और विशाल मुख्य रूप से उपस्थित रहे city channel के लिए नूरपूर से संजीव महाजन की रिपोर्ट